और जब ये एक सीमा से परेच चला जाता है, तब आपके विचार आप पर पूरी तरह से कब्जा कर लेते हैं। लगभग 90 प्रतिशत लोगों की परेशानी यही है। सुस्ती, या तो भोजन या विचारों के अधिक मात्रा में सेवन करने से आती है। शायद आप ये सोचें की विचारों के अधिक सेवन से आलस कैसे आएगा। हालांकि हर कोई ये तो समझ सकता है की बोजन के अधिक सेवन से ज़रूर सुस्ती आती है। अगर विचार आपको खा रहे हैं, तो आप देखेंगे की आप बिस्तर से बाहर ही नहीं आना चाहेंगे। मैं विचार प्रक्रिया की बात नहीं कर रहा। मैं विचारों के ज्यादा सेवन की बात कर रहा हूँ, जिसका मतलब है विचार लगातार बह रहे हैं। बिना आपके प्रयास के, बिना आपके ध्यान के, बिना आपके इरादे के। जब ऐसा हो जाता है, तब आप देखेंगे कि स्वभाविक रूप से आप भौते गतिविधियों से बचना चाहेंगे, और जब ये एक सीमा से परे चला जाता है, तब आपके विचार आप पर पूरी तरह से कबजा कर लेते हैं, चिकित्सा विज्ञान में इस थिति को भद् दिये जाते हैं, ये महत्वपूर्ण है कि भोजन में और अंतहीन विचारों की गति में एक तरह का सयम होना चाहिए, जेतना से सोचना या बस विचारों के सहारे जीवन जीना, ये दो बहुत अलग चीज़े हैं, ये एक दुर्भाग्यपूर्ण सच्चाई है कि बहुत सारे लोगों को इन में फर्क पता नहीं है, और इस वज़े से जो कीमत मानवता चुका रही है, वो उचित नहीं है. जो निशकर्ष आप अपने मन में निकालते हैं, वे जीवन को अनुभव करने की आपकी शमता को कम भीर रूप से कम करते हैं. जितने ठोस आपके निशकर्ष होंगे, उतना ही ज्यादा आप उनके आधार पर अपनी पहचान बनाएंगे, और उतनी ही ज्यादा आपको अपनी मानसिक सच्चाई, अस्तित्व की सच्चाई लगने लगेगी. लग भग 90 प्रतिशद इंसानी दुख बस यही है. आप अपने मानसिक नाटक को सच्चाई समझने की भूल कर बैठते हैं. यह आपका नाटक है, आप इसके साथ जैसे चाहे खेल सकते हैं. अगर आप इस नाटक के अच्छे निर्देशक हैं, तो आप इसे जैसा चाहे बन नालेंगे. नहीं तो यह बेतर तीबी से हो रहा है. यही अस्तित्व की सचाई है. यह कितनी सुन्दर है, पर ज्यादातर लोग अपने मन में जीना चुनते हैं, क्यूंकि उन्होंने ठोस निशकर्ष बनाए हैं. और अब उनके लिए यह विकल्प ही नहीं रहा, कि उन्हे आप्त ध्यान दीजिए. और आप स्रिष्टी के स्त्रोत की उपस्तिती को उसमें देखेंगे. आपको यह अनुभव करने की जरूरत है. मानसिक नाटक आपका बनाया हुआ है. जो अस्तित्व गत नाटक यहां हो रहा है, उसकी तुलना में मानसिक नाटक बहुत छोटा है अब समय है कि आप इसका आनंद ले. ये मेरी इच्छा और मेरा आशिरवाद है कि आप अपने ही मन की कैज से बाहर निकले और स्रिष्टी की सुन्दर्ता को जाने. बुन्यादी चीज, सबसे मौलिक पहलू जिसका आपको ध्यान रखने की जरूरत है, वो यह है कि आप नि इशकर्ष नहीं बनाते, तो आपके मन के दर्वाजे बंद नहीं होंगे. अगर आप केवल अपना तर्व लगाते हैं, और अपनी समझ के दूसरे पहलूओं को नजर अंदाज करते हैं, तो आप जीवन की हर छोटी चीज को लेकर भ्रहमित रहेंगे. क्योंकि तर्व एक काटने वाला उपकरण है. ये एक चाकू की तरह है. अगर आप काटना चाते हैं, तो ये एक अच्छा साधन है. पर अगर आप एक चाकू से सिलाई करने की कोशिश करते हैं, तो आपके पास चिथिड़े बचेंगे. ज्यादा तर मनुश्य इस समय यही अनुभफ कर रहे हैं, कि वे सिलने के लिए, चीजों को जोडने के लिए, एक काटने वाले साधन का इस्तिमाल कर रहे हैं. आप जितना प्रयास करेंगे, आपके अंदर आपके उतने ही चीथड़े होंगे. ऐसा समय था, जब लोगोंने दुनिया को बांटा था, फिर वे और ज्यादा बांटते चले गए. आपने यह देखा, ऐसा समय था, जब लोग साथ रह पाते थे. भारत में ऐसे परिवार थे, जहां एक परिवार में 400-600 लोग होते थे. वे एक ही घर में रहते थे. फिर धी थोड़ी समस्या बन गए, तो हमने उन्हें कहीं और भीज दिया. आप बच्चे समस्या बन गए हैं, हम उन्हें कहीं और भीज रहे हैं. और धीरे-धीरे पती और पतनी अलग-अलग घरों में रह रहे हैं और वीकेंड पर मिल रहे हैं. बस यही नहीं. अपने भीतर भी, आपने अपने आपको कई हिस्सों में काट कर खुद को कई लोगों में बांट दिया है, क्योंकि तर्क काटने की प्रक्रिया है, अगर आप जीवन के हर आयाम के लिए केवल अपने तर्क का ही इस्तिमाल करते हैं, तो आपका यही हाल होगा, एक दिन आपकी मानसिक्ता खंडित हो जाएगी, हाँ, तो ये महत्वपूर्ण है कि मन के दूसरे आयाम आपके भीतर जीवित हो, बुद्धी के उन आयामों के जीवित हुए बिना आपका दिल नहीं धड़केगा, आपका लिवर काम नहीं करेगा, आपकी किड्नी काम नहीं करेगी, ये सब कुछ नहीं होगा, ये सब आपके तरक से नहीं हो रहा, तो आपके भीतर समझ के ऐसे आयाम हैं जिनकी खोज की जानी चाहिए, और उन्हें आपकी जेतना में जीवित होना चाहिए. झाल